जहन सात्यों एरफोर्स रिजल्ट और इन्रॉल्मेंट के रोग पर चलते हुए प्रिसानियों को इसका बेसवरी से इंतिजार है कि एरफोर्स का रिजल्ट और इन्रॉल्मेंट कब आएगा इसी बीच में एक बहुत बड़ी अपडेट निगल के आ रही है जो आप लोग के स दिखा हुआ है कि आगई खुसकवरी तो हाँ जी हां सही बात है कि खुसकवरी आपके लिए आशुगी है कि एरफोर्स का रिजल्ट और इन्रॉल्मेंट कब आएगा साथ साथ में नेवी के बारें भी बताऊंगा और आर्मी के बारें बताऊंगा तो वीडियो के लास्त जरूर बने रहें और वीडियो के लास्त तक बने रहने पर आपको पता लगेगा कि आपका एरफोर्स का रिजल्ट और न्यू वेकंसी यह सारी चीज़े कवाएगी तो जी हां बात करते हैं जैसे कि आप लोग को पता है कि दिल्ली में अभी 18 तारिक से लेकर 22 तारिक मलब अभ की बार एइर फोर्स में उर्में की फिवरति होघी और नेभी में भी इवीं की वरती होघी तो इससे क्या होगा कि इनकी लिए करेगरी इनकी एक अलग केटेगरी होगी इनकी ट्रेनिंग सेंटर अलग होगी तो उसी बीचा हो रहा है इसी वज़ा से एयरूटर्स का रिजल्ट और इन्रॉल्मेंट को रोग कर रखा गया है तो वहाँ पर बताया गया है कि टाइम लिया गया है कि 45 दिन का time agreed as a iki पाइतालेस दिन मानके चलोगी पैटालेस दिन में ए रुमेन का भी कटाइगरी जो section को अलब कर दिया जाएगा और उनका भी selection process पहुं कर दिया जाएगा कि एक इसका ये माझद होगा इससे क्या होगा कि हां एर योडिक होगी जो हमारी महिला आए result delay हो रहा है या हमारा enrollment delay हो रहा है तो अब आपको यह नहीं सुनने को मिलेगा आपको 45 दिन का time मिला है 45 days only 45 days यह कहलो कि 45 days मनलब जून के last week जून मन्त के last week और जुलाई के first week तक आपको एक अच्छी अपडेट मिल जाएगी तब तक आपका result और enrollment अगर जो भगवान ने चाहा तो आपका result और enrollment आ जाएगा ज्यादा मैं बड़ी नहीं फेक रहा हूं बस कहीं से इंपुट और अपडेट मिला इसलिए मैं बोल रहा टाइम नहीं है यह april आपका निकल गया है मैं जून जुलाई तीन चार महीने आपके पास में टाइम है तो तीन महीने आप अच्छे से पढ़ाई कर लो ठीक है उसके बाद में new vacancy भी और हो सकता है कि साल में दो intent हो या ऐसे भी हो सकता है कि साल में तीन intent भी करवा जाए ठ कि बातों पर मत ध्यान दो जब भी कोई अपडेट आएगा आपको साइट मिलेगा लेकिन हाँ इतना मैं कह सकता हूं कि 45 डेज में आपको कोई ना कोई अपडेट मिल जाएगा मैं मानता हूं कि आप लोग एक साल से बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं 12 जुलाई से 18 जुलाई लेकिन बहीं कर भी क्या सकते हैं इंतिजार क्या लाओं तो प्लीज अब इंतिजार की घड़ी खतम होने वाली है आप लोग जो बेसबरी से इंतिजार करना है कि एरफोर्स का रिजल्ट और इन्रॉल्मेंट कब आएगा तो बहुत ही जल्दी आपके सामने देखने को मिले की आगर जो मालनोग की आपको एक चांस मिलता है तो उस चांस में आपको इतना मेहनत करके ड़ाओ को करेक कर दो ठीक है और और उसके साथ में हम लोग आपके साथ में लगे हुए हैं और अभी सेनवर्ती को लेकर अरमी आर्मी छांप ठीला लर्ख या आर्मी राइलियो WOR Divine को फिर से किया जाएंगा और सारे एरफोर्स के रिजल्ट इन्रॉल्मेंट आर्मी एक्जाम आर्मी रैली वरती और नेवी के बारे में जिसमें हम एज रिलेक्सेशन और टीओडी पर बात करेंगे तो आप लोग परिशान मत हो एक चीज़ और निकल के आ कि एरफोर्स वालों का टिषाव डिव्य अलग होगा आर्मी वालों का इस अलग होगा और नेवी का अलग हुआ तो यह सब फ striking हमारा एंगा इंतिजार की घड़ी खतम हो रही है दीरे दीरे आप परिशान बिल्कूल मत हो यह भरोसा रखिए ठीक है अपने आप पे भरोसा रखिए और आपने एक्जाम में अच्छा किया है तो आपका रिजल्ट हंडेट परसंट सही आएगा तो प्लीज आप अपनी पढ़ाई को इस बात को लेकर अगर जो वीडियो आपको पसंद आई हो लग रहा हो कि मेरी बात में कुछ सचा ही एक परसंट तो वीडियो को सेर जरूर करना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ में तब तक के लिए जैए भारत अपना और अपनों का ख्याल ल जैए जैवारत लभी ओल टेक क्यर